नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, नवरात्र की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएँ हों। सच्चे दिल से एक बार जय माता दी ज़रूर बोलिए ताकि माता रानी आप सभी के जो है मनोकामनाओं को पूर्ण करके आपके जीवन में सुख समृद्धि का प्रदान करें। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है कांच की हरी चूड़ियाँ जो हैं किस प्रकार से धन को अट्रैक्ट करके नवरात्र में स्पेशली आपको जो है बहुत सा धन लाभ करा सकती हैं या जो ब्लॉकेजेस आ चुके हैं धन को लेकर वो समाप्त होंगे। सबसे पहले जो चूड़ियाँ हैं, क्योंकि कांच की चूड़ियों का ही प्रयोग इस उपाय के लिए आपको करना है। कांच जो है राहु से रिलेटेड माना जाता है, यानी राहु का प्रतीक माना जाता है कांच। कांच की चूड़ियाँ जो हैं आपको अचानक धन लाभ करा सकती हैं, ब्लॉकेजेस दूर करवा सकती हैं। इनका दान करना, क्योंकि कांच का दान करना भी बहुत विशेष महत्व रखता है हमारे जीवन में। तो आज इस बात को समझते हैं। इसके साथ रंगों को जोड़ा जाएगा, क्योंकि रंग जो है अलग-अलग ग्रहों के साथ जुड़े हैं। रंगों का प्रयोग करके मनुष्य अपने जीवन में बहुत सी उन्नति और प्रगति को प्राप्त कर सकता है। तो सबसे पहले अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रेम विवाह हो जाए या आपके पति के साथ आपके रिश्ते बहुत अच्छे हो जाएं या ससुराल पक्ष में आपको जो है मान सम्मान की प्राप्ति हो, तो उसके लिए मेरी बहनें क्या करेंगी, पहले मैं विवाहित महिलाओं के लिए उपाय बताऊंगी, उसके बाद में कंवारी कन्याओं के लिए बताऊंगी कि विवाह कैसे करना है। तो जो विवाहित महिलाएं हैं उनको ससुराल पक्ष में अगर बहुत सा मान सम्मान चाहिए, पति प्रेम चाहिए और चाहती हैं कि उनका वर्चस्व जो है ससुराल पक्ष में, यानी उनके गुणों के कारण उनकी जो है सम्मान उन्हें प्राप्त हो, तो हरे रंग की और हरे रंग के साथ आपको लाल रंग की चूड़ियों का प्रयोग करना है, कांच की चूड़ियों का। अब इसी के साथ आप चाहते हैं कि प्रेम भी बहुत बड़े पति के साथ, तो गोल्डन रंग के पेन के साथ या किसी मार्कर के साथ आप जो है छोटा सा नाम अपने पति के साथ अपना लिख लीजिए। आप ऐसा करेंगे तो आपके जीवन में आपको जो है बहुत सा प्रेम प्राप्त होगा। आप ये उपाय भले कर कर देखें। नवरात्र के किसी भी समय पर आप जो है चूड़ियों को धारण कर सकती हैं। नई चूड़ियाँ खरीदनी है इस समय के लिए और कांच की ही चूड़ियाँ खरीदनी है, इस बात का ध्यान रखें। कहीं भी उसमें जो है टाका नहीं लगा होना चाहिए, यानी पूरी प्लेन और बहुत सुंदर बनावट की चूड़ियाँ ये होनी चाहिए। अब चूड़ियाँ नहीं पहन सकती हैं तो क्या करेंगे, चूड़ियाँ नहीं पहन सकती हैं तो आप अपने घर के मंदिर में अगर दुर्गा माता या पार्वती माता की कोई मूर्ति हो तो वहाँ पर ये कार्य कर दें, या फिर आपके आसपास कोई दुर्गा माता का मंदिर हो तो वहाँ पर जाके पार्वती जी के चरणों में आप ये जो है चूड़ियाँ दान करके आएँ। परंतु मैं कहूँगी पहनना, आप एक कड़ा पहन सकती हैं इस समय पर, कड़े जो है कांच के मिल जाते हैं आपको, तो कड़े पहनकर भी आप ये जो कार्य करेंगी, क्योंकि आप जब तक वो कड़ा अपने हाथ में पहन कर रखेंगी तब तक आपके जीवन में आपको प्रेम की प्राप्ति होगी। और ये अगर आप एक ही कड़ा पहनती हैं तो राइट हैंड में पहने, यानी सीधे हाथ में, और अगर चूड़ियाँ पहनती हैं तो दोनों हाथों में पहन लें तो बहुत शुभ रहेगा। कंवारी कन्याएं अगर विवाह बंधन में बंधना चाहती हैं तो उनके लिए इस समय पर पीली और हरे रंग की चूड़ियों का कॉम्बिनेशन पहनना। साथ ही साथ अगर प्रेम विवाह करना चाहती हैं, प्रेमी का नाम अगर उन्हें पता है, यानी कि प्रेमी अगर हैं और नाम उन्हें पूरा पता है, तो आप उनका पूरा नाम लिखकर जो है अपने नाम के साथ में पहन, हाथों में पहन लें।
और आप ये जो है छोटा सा नाम लिख लें ताकि किसी को दिखाई ना दे और किसी की नज़र इस विशेष तौर पर इस उपाय की तरफ ना जाए, तो आपको जो है विशेष लाभ प्राप्त होगा। वहीं इस समय पर कंवारी कन्याएं अगर उनके माता-पिता कंवारी कन्याओं के हाथों से पीले रंग की चूड़ियों का दान करवाते हैं पार्वती जी को, या फिर कंवारी कन्याओं को जो दूसरी कन्याएं हैं, छोटी बच्चियां हैं, तो भी उनके जीवन में जो है विवाह के बंधन बहुत जल्दी बंधने लगेंगे। अब यहाँ पर बात करेंगे अचानक धन लाभ की। बहुत से लोगों का जो है इसके लिए काफ़ी सवाल आए थे कि ब्लॉकेजेस बहुत हो गए हैं, पैसे को लेकर कर्ज बहुत बढ़ गया है और जो है ऐसा कोई उपाय बताइए जो कि अचानक धन लाभ कराए। तो अचानक धन लाभ जैसे लॉटरी होती है अचानक धन लाभ में, या कहीं हमारा आ, कहीं से अचानक धन की प्राप्ति हो जाती है, कोई असाइनमेंट साइन हो जाता है, कोई बिजनेस डील एकदम से अचानक से बन जाती है, तो उसके लिए क्या करना है आप सभी को? तो आप सभी भाइयों और बहनों को जो है भूरे रंग का यानी ब्राउन रंग का प्रयोग करना है। ब्राउन रंग जो कि हमारी धरती से रिलेटेड होता है, हमारी मिट्टी से रिलेटेड होता है। भूरे रंग जो होता है ये काफ़ी जगह अच्छा नहीं माना जाता है, परंतु ये काफ़ी नेचुरल कलर होता है। ये अगर देखा जाए तो one of the best colour होता है पैसे को खींचने के लिए, मनी अट्रैक्शन के लिए। ये जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, ये विल पावर के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग माना जाता है, ये बुद्धिमत्ता के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग माना जाता है। ये कलर जो है एनर्जीज के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। ये स्टेबिलिटी यानी कि अगर आप इकोनॉमिक सिक्योरिटी चाहते हैं, आप पैसे को लेकर सिक्योरिटी चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके जीवन में जो है धन को लेकर आपके पास काफ़ी कुछ सहज रहे, मतलब आपके पास जुड़ा हुआ धन रहे, तो ये ब्राउन रंग जो है आपका काफ़ी मददगार सिद्ध होगा। ये जो है अगर इसे आप पहनते हैं चूड़ियों के रूप में, क्योंकि भूरा रंग राहु के साथ ही जोड़ा जाता है, भूरा रंग जो है अर्थ के साथ जोड़ा जाता है, भूरा रंग जो है पैसे को खींचने के लिए माना जाता है, सक्सेस के लिए माना जाता है। मीडिया क्षेत्र में अगर सक्सेस चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि लॉटरी में आपको सक्सेस मिले, या आप चाहते हैं कि कोई बिजनेस डील जो काफ़ी समय से पेंडिंग थी वो नहीं हो रही, तो उसके लिए बिजनेस को बढ़ाने के लिए, ये लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए भी काफ़ी कुछ माना जाता है। और ये वाणी पर भी आपको जो है बहुत कुछ, यानी वाणी का जो अधि बताता है, बहुत से लोगों को आपकी वाणी से ही अट्रैक्ट करने में मदद करता है। तो सिक्योर इनकम के लिए आप क्या करेंगे, भूरे रंग की चूड़ियों का, कांच की चूड़ियों का स्पेशली यहाँ पे दान करेंगे, लोगों को दान करेंगे, मंदिरों में जाकर दान करेंगे, सुहागन महिलाओं को दान करेंगे, तो इससे उन्हें भी लाभ होगा, क्योंकि भूरा रंग किसी से अगर दान में मिलता है तो भी आपके जीवन में जो है काफ़ी पैसा आने लगता है। पुरुष जो रहेंगे अगर अपनी पत्नी को देते हैं या घर में सुहागन महिला जैसे माता जी हैं या कोई भी हैं, उन्हें अगर देते हैं तो भी उनका कार्य बहुत आसानी से बनेगा, उनको जीवन में जो है सिक्योरिटी मिलेगी। क्योंकि नवरात्र में वैसे ही कहा गया है कि घर की जो महिलाएं होती हैं उन्हें आपको जो छोटी बच्चियां होती हैं या महिलाएं होती हैं उन्हें किन्हीं ना किन्हीं रूप में उपहार ज़रूर देना चाहिए। साक्षात देवी का आशीर्वाद जो है आपको प्राप्त होता है। तो बिजनेस में अगर आप ऊंचाइयाँ चाहते हैं तो मैं कहूँगी कि घर की महिलाओं को आप जो है सबसे पहले अपनी क्षमता अनुसार गिफ्ट ज़रूर दें। आप कपड़े का दान कर सकते हैं, चूड़ियों का दान कर सकते हैं, किसी भी रूप में उन्हें खुश करने की कोशिश कीजिए तो आपके जीवन में आपको जो है धन प्राप्ति ज़रूर होगी। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज के वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे इसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।